और चलिए अब अगली खबर का रुख करेंगे और ये आपका फेवरेट सेगमेंट है। आज भारतीय शेयर बाजार में थोड़ी गिरावट देखने को मिली। कमजोर ग्लोबल संकेतों से बाजार में गिरावट दर्ज की गई। अंत में बाजार मामूली सी गिरावट के साथ बंद हुआ। सेंसेक्स आज सत्ताईस दशमलव शून्य नौ अंक गिरकर तिहत्तर हजार आठ सौ छिहत्तर पर और निफ्टी अठारह अंक की गिरावट के साथ बाईस हजार चार सौ चौंतीस पर बंद हुआ है। शुरुआती कमजोरी के बाद बाजार को बैंकिंग और आईटी सेक्टर्स के शेयरों में खरीदारी से सपोर्ट तो मिला, पर ऑटो, एफएमसीजी और फार्मा सेक्टर के शेयर्स में बिकवाली से दबाव भी दिखाई दिया। शेयर बाजार से जुड़ी ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं ज़ी बिजनेस के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंघवी जी। बहुत बहुत धन्यवाद अनिल जी, रोजाना आप हमारे दर्शकों के लिए बहुत खास जरूरी जानकारी लेकर आते हैं। तो आज मेरा सवाल आपसे यही है कि सिंघवी जी, आज भी बाजार में गिरावट देखी गई, क्या वजह रही? हालांकि ये मामूली ही गिरावट थी, निवेशकों के लिए आप क्या कहेंगे?
एक वो जाना पहचाना एड आपने सुना होगा कि भैया ये दीवार टूटती क्यों नहीं, राइट? अंबुजा सीमेंट का जो एड था। अब मार्केट में आजकल लोग यही पूछ रहे हैं, भैया ये शेयर गिरते क्यों नहीं? और कौन से शेयर? वही जिनकी वजह से पिछले महीने मार्च में सबकी नींद हराम हो गई थी, सबको बड़ा स्ट्रेस हो गया, बड़े बड़े हेडलाइंस बनी कि इतने पैसे निवेशकों के डूब गए, स्वाह हो गए, लुट गए, यानी कि मिड कैप और स्मॉल कैप शेयर। अब आप बड़े बड़े इंडेक्स मत देखिए, आज लगातार आठवां दिन था स्मॉल कैप इंडेक्स तेजी में, आज लगातार नौवां दिन था मिड कैप इंडेक्स तेजी में। तो मार्च के मध्य में जो कुछ भी मंदी का माहौल इन शेयरों में बना और वहां से हमने कहा कि मजबूती से खरीदिए, डरिए मत, अप्रैल में ये सब शेयर चलेंगे। और अप्रैल में और मार्च के अंत से जिसकी शुरुआत हुई, शानदार तेजी और खरीदारी भारतीय बाजारों में बनती हुई दिख रही है। और ये खरीदारी ज्यादातर मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों में फिर से लौटती दिख रही है। अब आप पूछ रहे होंगे ऐसा क्यों? क्योंकि अप्रैल के महीने में आने के बाद आमतौर पर जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं वो फिर से एक्टिव हो जाते हैं, उनकी बुक्स खुल जाती है, फंडिंग आसानी आसानी से मिलने लगती है, चाहे वो ब्रोकर से फंडिंग मिलनी हो या फिर बैंक से ब्रोकर को मिलनी हो, तो यानी कि पैसा सिस्टम में फिर से आ रहा है। अच्छा, आप देखिए म्यूचुअल फंड्स के पास दमदार पैसे आ रहे हैं, लगातार बड़े इनफ्लोस हैं। मार्च के महीने में म्यूचुअल फंड्स ने एक महीने में पैंतालीस हजार करोड़ से ज्यादा निवेश किया, जो अब तक का हाईएस्ट है। इन सब के बीच में जीएसटी कलेक्शन बड़ा मजबूत है, आईपी के ग्रोथ के आंकड़े अच्छे आ रहे हैं, ग्लोबल मार्केट्स ठीक है, और यही वजह है कि भारतीय बाजारों में मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में फिर से पार्टी शुरू हो चुकी है और रिटेल इन्वेस्टर्स के चेहरे पर स्माइल आती हुई दिख रही है। आज भी ऐसा ही देखने को मिला। वैसे दिग्गजों में आप देखने की कोशिश करेंगे तो निफ्टी आज भी बिल्कुल छोटे दायरे में ट्रेड कर शांत बंद हुआ। बैंक निफ्टी हल्के हरे निशान में तो निफ्टी हल्के लाल निशान में, सेंसेक्स भी थोड़े नुकसान के साथ बंद हुआ। लेकिन तस्वीर पूरे बाजार की बिल्कुल इसके विपरीत उलट है।
मजबूती की है। जहां तक संकेतों का सवाल है, नो डाउट ग्लोबल संकेत पिछले दो दिनों से कमजोर है, अमेरिका में कमजोरी होती दिख रही है और उनके चलते सौ सवा सौ पॉइंट हम कमजोर खुले भी, लेकिन भारतीय बाजारों में लगातार निचले स्तर से रिकवरी आ रही है। आज फिर से एक बार निफ्टी लाइफ हाई से सिर्फ आठ पॉइंट दूर रहा, एक बार वहां टच भी किया, तो दोनों तरफ के ट्रेड बन रहे हैं, लेकिन ओवरऑल बाजार में रुझान तेजी की तरफ है। चाहे कच्चे तेल का दाम नब्बे डॉलर के आसपास हो, चाहे अमेरिका कमजोर हो, चाहे एफ I की तरफ से खरीदारी का थोड़ा सा धीमापन आता हुआ दिखा, लेकिन हमारे यहाँ का सेंटीमेंट ट्रेंड और माहौल इतना मजबूत है, मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों से इतना जोश आ रहा है कि भारतीय बाजार रिकवरी कर जाते हैं और क्लोजिंग के वक्त अच्छी मजबूती दिखाते हैं। तो सुबह सुबह ढीला मार्केट और दोपहर के बाद मजबूत मार्केट, इस तरह का ट्रेंड भारतीय बाजारों में बना है। तो आज का सेशन भी कमोबेश वैसा ही देखने को मिला है।
बहुत बहुत धन्यवाद अनिल जी आपका इस जरूरी जानकारी के लिए।
Zee News.